ये आग जलती है तो जलने दो, ये हमने ही लगाई है। लोग मरते हैं तो मरने दो, ये अपनी ही खुदाई है। अस्सी के दशक में एक फिल्म आई थी जिसमें अभिनेता राजकुमार का यह डायलॉग बहुत फेमस हुआ था, लेकिन आज ये डायलॉग मुजफ्फरनगर की सियासत के लिए पूरी तरह फिट बैठता है। उनकी ही पार्टी के फायर ब्रांड नेता और उनके ही लोकसभा क्षेत्र में आने वाली विधानसभा सरधना से पूर्व विधायक sangeet som ने संजीव बालियान की राह मुश्किल कर दी है। इतना ही नहीं, सरधना में हुई राजपूत पंचायत में भी बीजेपी के खिलाफ राजपूतों के ऐलान जंग ने संजीव बालियान की सांसें थाम दी हैं, उनकी राह को मुश्किल बना दिया है। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में संजीव बालियान का मुकाबला आर एल डी प्रमुख अजीत चौधरी के साथ हुआ था। मुकाबला इतना दिलचस्प था कि संजीव बालियान किसी तरह सिर्फ छह हज़ार वोटों से चुनाव जीते थे। यूं तो आंकड़ों के लिहाज से अगर देखा जाए तो इस बार संजीव बालियान एक तरफा मुकाबले में जीतते नजर आ रहे हैं, क्योंकि बीजेपी को मिले पांच लाख तिहत्तर हजार सात सौ अस्सी वोट और अजीत सिंह को मिले पांच लाख सड़सठ हजार दो सौ चौवन वोट, यानी तकरीबन अंठानवे परसेंट वोट इस वक्त बीजेपी के साथ नजर आ रहे हैं। लेकिन दरअसल दो हज़ार उन्नीस से अब तक दरिया में बहुत पानी बह चुका है। ये तो वो आंकड़े हैं जो आपको दिखाई दे रहे हैं, वो तो महज सिक्के का एक पहलू है। भले ही अब आर एल डी और बीजेपी का गठबंधन हो चुका है, लेकिन अब हम आपको वो तस्वीर दिखाते हैं जो आपको बताएगी कि आखिर कैसे संजीव बालियान की राह इस बार मुजफ्फरनगर में आसान नहीं है। कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के इंडी गठबंधन की तरफ से जाटों के बड़े और कद्दावर नेता हरेंद्र मलिक को चुनावी मैदान में उतारा गया है। हरेंद्र मलिक न सिर्फ जाटों के बल्कि किसानों के बीच बेहद पॉपुलर हैं। उनकी खुद की पॉपुलैरिटी, हर एक समाज में उनकी दखल संजीव बालियान के मुकाबले हरेंद्र मलिक को बेहद मजबूत बनाती है। मुजफ्फरनगर में संजीव बालियान और हरेंद्र मलिक के बीच मुकाबले में बी एस पी ने दारा सिंह प्रजापति को अपना प्रत्याशी बनाया है, लेकिन मुकाबला बीजेपी और इंडी गठबंधन के बीच ही है। अब जरा आंकड़ों के मुताबिक इस लड़ाई को भी समझ लीजिए। मुजफ्फरनगर की सियासत में सबसे बड़ा vote bank Muslim vote bank है। पांच लाख पचास हजार से ज्यादा मुस्लिम मतदाता मुजफ्फरनगर में मुकाबले को निर्णायक बनाते हैं। इसके साथ ही तकरीबन ढाई लाख जाट और डेढ़ लाख गुर्जर वोट इस मुकाबले को बैलेंस करते हैं। जातीय समीकरणों के लिहाज से तो मुकाबला बराबरी में बैठता है, लेकिन अब आपको बताते हैं कैसे संजीव बालियान अपनों की ही बगावत का शिकार हो रहे हैं। मुजफ्फरनगर की पांच में से चार विधानसभा सीटें ऐसी हैं जो भाजपा और उनके सहयोगी आर एल डी के पास हैं। बावजूद इसके खतौली से लोकदल के टिकट से विधायक बने मदन भैया दो हज़ार बाईस के चुनाव में संजीव बालियान ने उनका खुलकर विरोध किया था। ऐसे में इस बार वो बालियान के समर्थन में नजर नहीं आते, बल्कि उन्होंने मुजफ्फरनगर छोड़कर अपनी चुनाव में ड्यूटी बागपत में लगवा ली। अंदर खाने संजीव बालियान से मदन भैया भी खिन्न हैं। ऐसे में भीतरघात की संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता। लेकिन जो सबसे बड़ा ड्रॉबैक है वो सरधना विधानसभा में है। सरधना में thakur puran singh भारतीय किसान यूनियन के अध्यक्ष हैं। उन्होंने सरधना में साठा चौबीसी में राजपूत महापंचायत का आयोजन करवाकर बीजेपी और संजीव बालियान के खिलाफ वोट करने की राजपूतों से शपथ दिलवाई। राजपूत वोटरों ने संकल्प लिया है मुजफ्फरनगर से संजीव बालियान को चुनाव हरवा कर भेजेंगे। इसी सरधना से पूर्व विधायक sangeet som खुलेआम संजीव बालियान पर चुनाव हरवाने का आरोप लगाते हैं। ऐसे में सरधना का राजपूत वोट बैंक जो तकरीबन एक से डेढ़ लाख muzaffarnagar lok sabha में आता है, अगर sangeet som की वजह से पलट गया तो संजीव बालियान की राह मुश्किल हो जाएगी। मुजफ्फरनगर की एक विधानसभा चरथावल है। यहां से हरेंद्र मलिक के बेटे पंकज मलिक विधायक हैं। पंकज मलिक चरथावल में युवाओं के बीच बेहद पॉपुलर हैं। ऐसे में चरथावल विधानसभा से भी संजीव बालियान के खिलाफ एक बड़ा वोट बैंक हरेंद्र मलिक के साथ खड़ा होगा। बात अगर खतौली की की जाए तो खतौली जाट बाहुल्य इलाका है और इस जाट बाहुल्य इलाके में हरेंद्र मलिक के लिए बड़ा वोट बैंक है। श्रीकांत त्यागी ने भी बीजेपी पर त्यागियों के उत्पीड़न का आरोप लगाते हुए भाजपा के खिलाफ अपना प्रत्याशी उतार दिया है। अगर त्यागी वोट बैंक बीजेपी से नाराज होकर उसके खिलाफ वोट करता है तो संजीव बालियान की जीत की राह न सिर्फ मुश्किल हो जाएगी बल्कि उसकी राह में रोड़े खड़े हो जाएंगे। लगातार दो बार से मुजफ्फरनगर से सांसद बनकर केंद्र में मंत्री बने संजीव बालियान के खिलाफ उन्हीं की पार्टी के सुरेश राणा और sangeet som की बगावत के बाद बीजेपी की सहयोगी पार्टी आर एल डी के विधायकों के भी अंदर खाने भीतरघात की संभावनाओं ने बीजेपी की चिंता बढ़ा दी है। अब ठाकुर वोटरों को मनाने की कोशिश मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा की जा रही है। सरधना की ठाकुर चौबीसी में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की जनसभा इसी कड़ी का एक हिस्सा है। इसी के साथ योगी आदित्यनाथ की और कई जनसभाओं से भी बीजेपी नाराजगी दूर करने की कोशिश करती दिखाई दे रही है, लेकिन संजीव बालियान की नींदें जरूर उड़ गई हैं।